सुप्रभात प्यारे बच्चों। बच्चों, आज हम करेंगे स्वर ई की कहानी। ईद का दिन था। ईशान और ईशा बहुत खुश थे। वो दोनों खुशी खुशी ईदगाह जा रहे थे और उनके हाथ में कुछ तोहफे थे। ईशा और ईमान ने ईदगाह में नमाज अदा की और वो दोनों अपने घर की तरफ वापस आ रहे थे। जैसे ही वो दोनों आ रहे थे, उनको रास्ते में ई से ईख दिखाई दिया। दोनों ई से ईख को तोड़ने की कोशिश करने लगे और आगे पड़े ई से ईंट के ढेर पर गिर पड़े। तो बच्चों, हमें जल्दबाजी में कोई भी काम नहीं करना चाहिए। तो ईशान और ईशा दोनों घर वापस आए और उन्होंने खुशी खुशी ईद का त्यौहार मनाया। तो बच्चों, इस कहानी में हमने ई के शब्द के ई से ईख, ई से ईद, ई से ईंट, ई से ईंधन। तो बच्चों, चलिए अब हम करते हैं ई से ईख की की कविता। ई से ईख, ईख ही गन्ना, देखो इसको खाए मुन्ना। ई से ईख, ईख ही गन्ना, देखो इसको खाए मुन्ना।